Hi my students, आज मैं आप लोगों को √2, √3, √5, √6 और √7 को number line पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं उसे बताने जा रहा हूँ। तो पहले मैं आप लोगों को √2 और √3 को number line पे ड्रॉ करने के बारे में बताने जा रहा हूँ। इसका कॉन्सेप्ट भी मैं आप लोगों को दूंगा ताकि आप लोग आसानी से बाद में बना सकें। आप लोगों ने पाइथागोरस थ्योरम के बारे में सुना होगा, जो कि ये होता है hypotenuse square equals base square plus perpendicular square. तो मान लीजिए हम लोगों को √2 number line पे रिप्रेजेंट करना है, तो क्या करना है? तो पहले एक राइट एंगल के बारे में सोचें जिसका बेस 1 यूनिट हो और परपेंडिकुलर भी 1 यूनिट हो। तो यदि उसका बेस और परपेंडिकुलर दोनों 1 यूनिट हो तो उस राइट एंगल का जो हाइपोटेनस आएगा वो देखें कैसे निकलता है। H square equals B square plus P square. यदि आप स्क्वायर हटाएंगे तो ये रूट अंडर आ जाएगा बेस स्क्वायर। तो बेस आपका 1 है, परपेंडिकुलर भी 1 है, तो 1 square plus 1 square, base square plus perpendicular square. तो आप इसे सोल्व करने पे पाएंगे कि ये √2 आता है। तो ये आपका हाइपोटेनस हो गया जो कि √2 आता है। तो इसी कॉन्सेप्ट का हम लोग number line पे √2 को रिप्रेजेंट करने में करते हैं। तो मैं ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। एक लाइन ड्रॉ करेंगे और उसे इक्वल इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर देंगे, बहुत बड़ा भी नहीं और बहुत छोटा भी नहीं। तो चलिए मैं ड्रॉ कर रहा हूँ। या मान लिया मैंने कि ये फर्स्ट मार्क है, मान लीजिए ये 0 है और ये 1, 2, 3 और ये 4। तो क्या करना है, जहाँ पे 1 यूनिट है वहाँ पे एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है। मैं एक लाइन ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। आप कंपास से इसे आसानी से कर सकते हैं। ये 60 डिग्री का मार्क हुआ, ये 120 डिग्री का हुआ, और अब इस दोनों जगह से इसको बाइसेक्ट कर लें तो ये आपका परपेंडिकुलर लाइन हो गया। इसे आप 1 वाले मार्क पे इसे ज्वाइन कर दें। अब आप जितना 1 यूनिट है वो लेना है। ये देखिए 0 और 1 के बीच के डिस्टेंस को मेजर कर लेना है कंपास से, और फिर 1 पे रखकर इस लाइन को आप कट करेंगे। ये जो कट मिला उस पॉइंट को और 0 को ज्वाइन करना है, इसे और इसे। मैंने ज्वाइन कर दिया। यही √2 है। तो कंपास से इस मार्क को number line तक प्रोड्यूस कर देना है। आप लोगों ने देख लिया होगा कि मैंने क्या किया, 0 और इस पॉइंट को जो कि √2 के बराबर आ रहा है उसको number line पे घुमाते हुए ले गया। ये जो आपका पॉइंट है यही आपका √2 हो गया। तो √2 का रिप्रेजेंटेशन खत्म हो गया। अब मैं √3 दिखाने जा रहा हूँ। √3 जब आप लोगों को रिप्रेजेंट करना होगा तो उसके पीछे का कॉन्सेप्ट वही है, एक राइट एंगल लेना है जिसमें उसका बेस √2 हो और परपेंडिकुलर 1 यूनिट का हो। ये देखिए मैं अलग से दिखाने जा रहा हूँ।
ये राइट एंगल ट्रायंगल है जिसमें मैंने इसे बेस को √2 मान लिया है और ये 1 यूनिट है। तो जब आप इसका हाइपोटेनस कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा √2 square plus 1 square equals 3 plus 1, sorry 2 plus 1 equals √3। तो ये हाइपोटेनस √3 आ जाएगा। तो सबसे पहले √3 को रिप्रेजेंट करने के लिए एक लाइन ड्रॉ करें। मैंने लाइन ड्रॉ कर लिया। इसे फिर इक्वल इक्वल पार्ट्स में आप डिवाइड कर देंगे, ठीक पहले वाले की तरह। 0 1 2 3, और इस पे ठीक इसी तरह से √2 को रिप्रेजेंट करना है। तो चलिए सबसे पहले परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करते हैं। ये देखिए मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लिया और फिर इस पर 1 और 0 के बीच का जो डिस्टेंस है जिसे मैंने इक्वल ड्रॉ किया था उसे कट करेंगे यहाँ से। ये रहा कट, इसे 0 से ज्वाइन कर देना है।
और फिर इसे number line पे प्रोड्यूस करना है। ये रहा आपका √2, ये वाला पॉइंट। अब इस पॉइंट पे फिर से एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है। आप चाहे तो छोटा सा रेडियस ले, जिससे आसानी से परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ हो सकता है। ये देखिए, मैंने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ कर लिया है। यहाँ पे फिर से एक लाइन ड्रॉ करना है और ये जो आपका डिस्टेंस था 1 यूनिट का, ठीक इतना ही डिस्टेंस कंपास से इस लाइन पे ड्रॉ करना है। तो ये रहा। अब आप इसे फिर से 0 के साथ मिला दें। तो इससे क्या हुआ, पहले आपका ये डिस्टेंस √2 था और √2 पे आपने परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया है, जिससे ये वाला डिस्टेंस आपका √2 के बराबर हो गया है। अब इस √2 पे आपने 1 यूनिट का लाइन ड्रॉ किया है, 1 यूनिट, ये √2 हुआ और ये 1 हुआ, √2 और 1, जिससे ये वाला लाइन आपका √3 आ जाएगा। अब आप इसे कंपास को 0 पे रख देना है और इस डिस्टेंस को कंपास से मेजर करके number line पे प्रोड्यूस कर देना है। तो ये आपका √3 number line पे रिप्रेजेंट हो गया। अब मैं आप लोगों को आगे √5, √6 और √7 ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ।
अब देखिए √5 को number line पे कैसे रिप्रेजेंट करते हैं। तो इसके पीछे का कॉन्सेप्ट ये है कि यदि किसी ट्रायंगल का बेस 2 यूनिट हो और उसका परपेंडिकुलर 1 यूनिट हो तो उसका हाइपोटेनस √5 आएगा। 1 यूनिट, सॉरी ये 2 यूनिट है और ये 1 यूनिट मान लिया। तो इस ट्रायंगल का जब आप लोग हाइपोटेनस निकालेंगे तो वो क्या आएगा, 2 square plus 1 square and that will be 5 plus 1, sorry 4 plus 1 equals root under 5। तो इस ट्रायंगल का हाइपोटेनस आएगा √5। तो हम लोग इसी कॉन्सेप्ट का यूज करते हैं। तो सबसे पहले एक number line ड्रॉ करें, फिर इसे इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर लें। 0 1 2 3 4। इस number line पे जहाँ पे 2 है ठीक उसी पॉइंट पे 1 यूनिट का एक लाइन ड्रॉ करना है, तो परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करना है। फिर से उसी तरह से 90 डिग्री का एक लाइन ड्रॉ करना है जो परपेंडिकुलर होगा।
ये देखिए, परपेंडिकुलर लाइन मैंने ड्रॉ कर लिया है। अब इस पे 1 यूनिट जो है वो आप चाहे तो 2 और 1 के बीच का डिस्टेंस ले सकते हैं या फिर 1 और 0 के बीच का डिस्टेंस ले सकते हैं। वो आपका 1 यूनिट हुआ। उस डिस्टेंस को इस लाइन पे कट करना है और उसे फिर 0 से ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद इस डिस्टेंस को कंपास से मेजर करके number line तक प्रोड्यूस कर देना है। तो ये रहा आपका √5, √5। मैं कॉन्सेप्ट फिर से बता रहा हूँ। ये ट्रायंगल जो कि राइट एंगल ट्रायंगल हुआ, इसमें ये डिस्टेंस हुआ गया 2 यूनिट का और ये हुआ 1 यूनिट का। इसके कारण से इसका जो हाइपोटेनस है वो √5 आ गया, तो उसे मैंने number line तक प्रोड्यूस कर दिया है। इसके कारण से ये पॉइंट आपका √5 आ गया। इस तरह से √5 number line पर प्रोड्यूस कर लिया मैंने। अब मान लेते हैं कि हमें √6 को number line पे रिप्रेजेंट करना है, तो इसके लिए √5 पहले number line पे ड्रॉ करना होगा। तो मैं √5 पहले ड्रॉ कर रहा हूँ।
2 पे परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ किया जा रहा है। फिर इस पे 1 यूनिट कट कर लेना है। इस पॉइंट को 0 से ज्वाइन करना है और फिर इसे number line तक प्रोड्यूस करना है, जिससे आपका √5 number line पे ड्रॉ हो गया √5। फिर √5 पे परपेंडिकुलर लाइन फिर से ड्रॉ करना है। मैं समय बचाने के लिए स्केल से परपेंडिकुलर लाइन इस लाइन के पैरेलल प्रोड्यूस कर रहा हूँ। तो ये मैंने परपेंडिकुलर लाइन स्केल की सहायता से ड्रॉ कर लिया है समय बचाने के लिए। इस पे फिर से 1 यूनिट कट करना है और इस डिस्टेंस को फिर से 0 से ज्वाइन करना है। आपका ये जो लाइन है ये √6 हो गया।
तो ये देखिए √6 आपका number line पे रिप्रेजेंट हो गया है। इसका कॉन्सेप्ट में ट्रायंगल राइट एंगल बनाकर बताने जा रहा हूँ। एक ट्रायंगल जो राइट एंगल है, मान लीजिए उसका बेस है √5 और परपेंडिकुलर 1 यूनिट है, तो इस राइट एंगल का जो हाइपोटेनस आएगा वो कितना होगा, चलिए कैलकुलेट करके देखते हैं। हाइपोटेनस इक्वल्स बेस स्क्वायर तो √5 square plus perpendicular square 1 square equals root under 5 plus 1 equals √6। तो इसका हाइपोटेनस आएगा √6। तो ठीक उसी कॉन्सेप्ट का यहाँ पे यूज किया गया है। इसका बेस √5 हो गया और इसका परपेंडिकुलर 1 यूनिट है, जिससे इसका हाइपोटेनस √6 आएगा और इसे की number line तक प्रोड्यूस किया गया है। अब मैं आप लोगों को √7 ड्रॉ करके दिखाने जा रहा हूँ। √7 रिप्रेजेंट करने के लिए सबसे पहले √5 ड्रॉ करेंगे, फिर √6 और तब वहाँ पे √7 ड्रॉ किया जा सकता है। लाइन को इक्वल इक्वल पार्ट में डिवाइड करते हैं।
फिर तो मैंने √6 ड्रॉ कर लिया है। अब मैं इस पॉइंट पे जहाँ पे √6 है एक परपेंडिकुलर लाइन ड्रॉ करेंगे। फिर इस लाइन पे 1 यूनिट लेकर कट करेंगे और फिर 0 के साथ इसे ज्वाइन कर देना है। हर बार 0 से ही ज्वाइन करना है और फिर 0 और इस पॉइंट के का जो डिस्टेंस है उसे number line से प्रोड्यूस करना है। तो आपका ये वाला पॉइंट जो number line पे है वो √7 के इक्वल हो गया। तो इस तरह से √7 को हम लोगों ने number line पे रिप्रेजेंट कर दिया है। इसके पीछे का कॉन्सेप्ट मैं राइट एंगल मान लीजिए एक राइट एंगल ट्रायंगल है ABC, जिसका बेस √6 है और परपेंडिकुलर 1 यूनिट है। तो जब हम लोग इसका हाइपोटेनस कैलकुलेट करेंगे तो वो आएगा √6 square plus perpendicular square. ये पाइथागोरस थ्योरम है। 6 plus 1 equals √7 unit. तो ये आपका √7 हो जाता है। तो ठीक यही कॉन्सेप्ट यहाँ पे यूज किया गया है। ये बेस √6 है और इसका परपेंडिकुलर 1 यूनिट है, जिससे इसका हाइपोटेनस √7 आ जाता है। Thank you my students. यदि आप लोगों को मेरा वीडियो पसंद आया हो तो आप लोग प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि आने वाले समय में मैं आपको और भी अच्छे वीडियो दिखा सकूं। और साथ में बेल आइकन को दबाना ना भूलें, जिससे आपको नोटिफिकेशन मिल सके।